जय माता दी। मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अक्सर सिर में दर्द रहता है, हमेशा दर्द रहता है, दवाइयाँ खाते हैं, आराम हो जाता है, लेकिन थोड़ी देर के बाद फिर सिर दर्द शुरू हो जाता है। तो मैं सबसे पहली चीज़ तो यहाँ पर आपको बता दूँ, अगर लंबे समय से आपको सिर में दर्द हो रहा है तो आप किसी डॉक्टर को ज़रूर दिखा लीजिए। हो सकता है आपकी आँखों की रोशनी कमज़ोर हो रही हो, या हो सकता है आपको अन्य कोई प्रॉब्लम हो रही हो। दूसरी चीज़ यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहती हूँ, कुछ लोगों को जैसे सिर में दर्द होता है तो दर्द होने के साथ साथ उनकी ये नसें दर्द होती हैं। ये जो यहाँ की नसें आपकी होती है दर्द होती हैं, सिर के बीच में बिल्कुल धक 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 इस तरीके से आपको महसूस होगा कि कंपन हो रहा है। जैसे धड़कन हमारी चलती है वैसे ही धड़कन सी होने लगती है, एक फड़कन टाइप की हो जाती है नसों में। पूरे सिर में इतनी तेज़ी से नसें फड़कती हैं कि आपको बिल्कुल उनको कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है। कई बार ऐसा होता है हमारे सिर में दर्द होता है, हमें चक्कर आता रहता है और इतना तेज़ चक्कर नहीं आता है कि हम तुरंत ही गिर जाएंगे, लेकिन हमें ऐसी फीलिंग आती रहती है कहीं हम गिर ना जाएं, कहीं हम गिर ना जाएं। हम काम करते रहते हैं, हमें चक्कर आता रहता है। तो मैं आपको बता दूं ये माइग्रेन के लक्षण हैं। अगर आपको माइग्रेन हो रहा है, शुरुआत है या हो चुका है, तो इस तरह के लक्षण आपके सिर दर्द के साथ में आपको दिख सकते हैं। साथ ही माइग्रेन की एक और पहचान होती है कि जब आपके सिर में दर्द होगा आपको कम सुनाई देने लगेगा। कम सुनाई देने से मतलब ये नहीं कि आप बहरे हो गए हैं, बहरे नहीं होते हैं, लेकिन जैसे आपसे कोई बात कोई कह रहा है तो उस बात को आप पूरी तरीके से माइंड नहीं करते, आप पूरी तरीके से उस बात को सुन नहीं पाते हैं। या आपको सुनाई तो देता है लेकिन उस बात को आप सुन के भी आपके ध्यान से वो निकल जाती है। जैसे अभी आपसे कोई बात कोई कहेगा, आपको लगा आपने सुन लिया, लेकिन दो तीन मिनट के बाद आपको खुद ये लगेगा कि उसने कहा क्या था, आपको ध्यान नहीं रहता। तो ये जो लक्षण हैं ये माइग्रेन के लक्षण हैं। तो इसके लिए आप बहुत जल्दी किसी अच्छे डॉक्टर से मिलिए, वो आपको तुरंत बताएंगे कि आपको प्रॉब्लम क्या है, माइग्रेन है या अन्य कोई प्रॉब्लम हो रही है। मैं अभी इसका ट्रीटमेंट भी बताऊंगी, लेकिन मैं एक एक चीज़ आपको बताती हुई चल रही हूँ सिर दर्द के बारे में, ताकि आप पूरी तरीके से आश्वस्त हो जाएं और घबराएं नहीं और अपना ट्रीटमेंट खुद कर सकें या डॉक्टर को दिखा सकें। अब आपको क्या करना है कि जब भी आपको जैसे सिर दर्द की ये प्रॉब्लम हो रही है तो आप हॉस्पिटल तो जाएंगे, लेकिन हॉस्पिटल से पहले जब आपको बहुत बेचैनी है तो घर में भी तो आपको कुछ करना ही पड़ेगा ना। तो अगर गर्मी का बहुत बहुत ज़्यादा गर्मी का सीज़न, अभी जैसे मैं जहाँ पे रहती हूँ, मैं जम्मू में रहती हूँ, तो यहाँ पर अभी बहुत अधिक गर्मी नहीं शुरू हुई है, शुरू हो गई है, मतलब कि सर्दी ख़त्म हो गई है, लेकिन हम ये नहीं कह सकते पूरी तरीके से, क्योंकि रात में हम अभी भी कम्बल ओढ़ रहे हैं। लेकिन जिन एरिया में बहुत अधिक गर्मी शुरू हो गई है, तो अगर गर्मी है तो आप क्या करेंगे, आप बर्फ़ का पानी लीजिए और उसमें एक रुमाल गीला कर लीजिए, उस रुमाल को अपने सिर के ऊपर आप रख लीजिए। जैसे आपकी नसें फड़क रही ना, यहाँ के फड़क रही, यहाँ के फड़क रही, तो आप उस एक मोटे रुमाल को ऐसे गीला कीजिए कि वो यहाँ तक आ जाए या आपके पूरे फेस को कवर कर ले। उनको ऐसे रख के अपनी आंखों को इस तरीके से बंद करके आप लेट जाएं, इससे आपको बहुत जल्दी आराम लगेगा। उसके अलावा अपने पास में आप नवरत्न तेल हमेशा रखिए, नवरत्न तेल रखिए या एक तेल आता है लावा पहाड़ी, तो लावा पहाड़ी तेल आप अपने पास में हमेशा रखिए। जब कभी भी आपको इस तरह की प्रॉब्लम हो, आपके पास में दवाई उपलब्ध ना हो, तो आप नवरत्न तेल एक से दो चम्मच इस तरीके से अपनी हथेली के ऊपर लीजिए और उसके बाद में यहाँ पर अपने रख करके धीरे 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 दो से तीन मिनट तक आप अपने सिर को ठोकिए। हल्के हल्के हाथों से अपने सिर के ऊपर इस तरीके से चंपी कीजिए। उसके बाद में अपनी उंगलियों से आप धीरे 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 अपने सिर की मसाज कीजिए। उसके बाद में दो चम्मच तेल आप एक कटोरी में निकालिए, नवरत्न है या लावा पहाड़ी, जो भी तेल है आपके पास, दो चम्मच तेल एक कटोरी में निकालिए। फिर धीरे धीरे आप सिर की इन नसों में, मतलब कि मांग निकाल निकाल के आपको पूरे सिर की नसों में पीछे तक मसाज देनी है। और उसके बाद में अपने माथे के ऊपर यहाँ तक का बहुत अच्छी तरीके से इसी तेल का एक लेप जैसा लगाना है, जो कि दिखे खूब ज़्यादा। और उसके बाद में धीरे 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 आपको अपने माथे की और इन साइड की नसों की मसाज करनी है। इतना काम आप करेंगे तो आपको 10 मिनट के अंदर आराम हो जाएगा और नींद आ जाएगी। लेकिन अगर जितने भी लक्षण मैंने बताए हैं, अगर इस तरह के कोई भी लक्षण हैं तो आप अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाइए, क्योंकि मैंने पहले ही बताया ये ऐसा भी हो सकता है कि आपकी नज़र कमज़ोर हो रही है, आपकी आँखें कमज़ोर हो रही हैं, रोशनी कमज़ोर हो रही है। दूसरी चीज़, आपको ये माइग्रेन भी हो सकता है, या अगर लंबे समय से सिर दर्द हो रहा है और बहुत अधिक दर्द होता है एकदम से, तो कहीं आपको ब्रेन ट्यूमर तो नहीं हो रहा है। ऐसा नहीं कि हो ही रहा है, लेकिन फिर भी अपने आप को आश्वस्त करने के लिए, ये निश्चित करने के लिए कि वास्तव में है क्या, आपको डॉक्टर से ज़रूर मिलना है और अपना ट्रीटमेंट लेना है। साथ ही आपको एक चीज़ और मैं बताती चलूँ, आप अपने भोजन में एक कटोरी दही शामिल कर लीजिए। रोज़ के भोजन में आप दोपहर में एक कटोरी दही, छोटी कटोरी पर दही ज़रूर खाइए। दही से क्या होता है, हमारे शरीर को बहुत सारी पौष्टिकता मिलती है, हमारी जो शरीर की हड्डियाँ हैं मजबूत होती हैं, हमारा पाचन तंत्र मजबूत होता है और जो इस तरह की प्रॉब्लम्स होती हैं वो भी ख़त्म होती हैं। आप हरी सब्जियाँ खाइए, पानी खूब लीजिए, दिन भर में कम से कम दो से तीन लीटर पानी ज़रूर पिएँ। उसके अलावा पानी वाले फल जैसे खीरा, ककड़ी, तरबूज, खरबूजा, ये सारे फल ज़रूर खाइए, क्योंकि ये फल हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं, सेहत के लिए भी, और जो ये सिर की प्रॉब्लम्स होती हैं इनके लिए भी, हमारे दिमाग के लिए भी बहुत अच्छे होते हैं। बहुत अधिक स्ट्रेस मत लीजिए, ऐसी जगह में मत जाइए जहाँ पर जाने से आपको हेडेक होती है, स्ट्रेस होता है। जिन चीज़ों से आपको परेशानी होती है उन चीज़ों से अपने को दूर रखने की कोशिश कीजिए। सुबह थोड़ा सा आप टहलने की आदत डालिए। अगर 20 से 25 मिनट आप मॉर्निंग वॉक कर लेते हैं, बहुत अच्छी एक्सरसाइज आपकी हो जाएगी ये, और आपको इन चीज़ों में आराम लगेगा। उसके अलावा अगर आप प्राणायाम कर सकते हैं तो आप भ्रामरी प्राणायाम कीजिए। भ्रामरी प्राणायाम करने से आपका माइग्रेन, सिर दर्द, आपका पाचन तंत्र, हर चीज़ मजबूत होती है। अगर आपको ओवर थिंकिंग रहती है, बहुत अधिक आप सोचते रहते हैं, दिमाग चलता रहता है, तो उसमें भी आपको भ्रामरी प्राणायाम करने से आराम लगेगा। तो उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो समझ में आई होगी। अगर लगता है कि वास्तव में वीडियो काम की है तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर करें। नमस्कार, धन्यवाद।